हेलो दोस्तों दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है। तो तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि हम दांतों की देखभाल किस तरह से कर सकते हैं। तो बहुत सारे दोस्तों मुझे मैसेज करते हैं और पूछते हैं कि स्वामी जी हम रोज़ाना ब्रश करते हैं, लेकिन फिर भी हमारे दांत ख़राब हो रहे हैं, इनमें खोड़ आ गया है दांत में, तो उसका कोई उपाय बताएँ। तो दोस्तों आज हम इस पर ही चर्चा करेंगे। तो दोस्तों रोज़ाना ब्रश करने से दांत साफ़ तो हो जाते हैं, लेकिन दांत स्वस्थ नहीं रह पाते, क्योंकि दोस्तों जो ब्रश होता है ना वो दांतों को खोखला कर देता है धीरे धीरे। तो पेस्ट जो होती है वो भी हानिकारक होती है, क्योंकि उसमें काफ़ी केमिकल मिलाए जाते हैं जो कि दांतों के लिए हानिकारक भी होते हैं। इसलिए दोस्तों ब्रश का आप त्याग करो तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। आप दातुन करोगे तो यही दांतों के लिए अच्छा रहेगा। तो दोस्तों ये शहर वाले दोस्त कह देते हैं कि हमको दातुन नहीं मिल पाती, लेकिन दोस्तों शहरों में भी आजकल दातुन बिकता है, आप खरीद सकते हो। तो आपको आज मैं बताऊंगा कि कैसे आप आसान तरीका से दातुन प्राप्त कर सकते हो। चाहे आप शहर में रहते हो तभी आपको आसानी से दातुन प्राप्त हो जाएगा। तो आज हम आपको इसी वीडियो में यही बताएंगे। तो दोस्तों पहले हम उन दातुनों पर चर्चा करेंगे जो कि काफ़ी फेमस दातुनें हैं, हम उनके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों नीम की दातुन को सबसे उत्तम माना जाता है, क्योंकि दोस्तों ये दांत भी साफ़ करती है और साथ में दोस्तों इसमें कड़वापन होता है जो कि मुंह में बैक्टीरिया वगैरह ख़त्म कर देता है, क्योंकि कई लोगों के मुंह से बदबू वगैरह आती है तो ये उसको भी ख़त्म कर देता है नीम का दातुन। तो इसलिए नीम का दातुन सबसे उत्तम माना जाता है। ये दांतों को भी मजबूत बनाता है और इसके करने से दांतों में कीड़ा वगैरह भी नहीं लगता। और नीम के अलावा दोस्तों आप बाबूल का दातुन ले सकते हो, या फिर दोस्तों जो टाहली होता है ना, जिसको उर्दू में शीशम कहा जाता है, उसका दातुन भी ले सकते हो। दोस्तों एक पेड़ होता है, इसको सुख चैन कह दिया जाता है, उसका दातुन भी बहुत उत्तम होता है। दोस्तों आप किसी प्रकार के पेड़ की दातुन कर सकते हो, इसमें कोई भी तेर मेर नहीं है, आप कोई भी दातुन ले सकते हो। और दोस्तों कुछ दिन पहले मुझे राहुल जांगरा ने हरियाणा से एक झाड़ी का फ़ोटो भेजा था। उन्होंने पूछा था कि ये झाड़ी का नाम क्या है और ये किस काम आती है। तो दोस्तों उस झाड़ी का नाम था अपामार्ग, यानी कि उसको चिरचिरा भी कह दिया जाता है उस झाड़ी को। तो दोस्तों उसका दातुन बहुत उत्तम होता है। चिरचिरा की दातुन करने से भी दांतों की हर समस्या दूर हो जाती है। तो दोस्तों हमारे इधर एरिया में काफ़ी बूढ़े लोग हैं जो कि इस चिरचिरा की दातुन करते हैं, उनके दांत आज तक भी दोस्तों बहुत मजबूत और बढ़िया है, कोई उनको समस्या दांतों की नहीं आती। तो दोस्तों आप ये फ़ोटो में देख रहे हो जो चिरचिरा यानी कि अपामार्ग, इसका दातुन भी कर सकते हो। और दोस्तों ये देखिए ये बांग का पौधा है। दोस्तों ये आपको हर जगह मिल जाएगा, ये खुद ब खुद उगाता है। ये देखिए ये बांग का पौधा है। तो दोस्तों ये शहर में भी जो खाली प्लाट पड़े होते हैं उनमें भी ये खुद ब खुद उगाता है। तो दोस्तों इसका दातुन भी बहुत उत्तम होता है। इसका दातुन करने से दोस्तों कोई भी नशा वगैरह नहीं होता। कई लोग इसको बुरा मान लेते हैं कि इससे नशा ना हो जाए, लेकिन दोस्तों इससे कोई भी नशा नहीं होगा आपको। तो दोस्तों इसका दातुन भी नीम की तरह ही गुणकारी होता है।
ये भी दांतों से कीड़ा वगैरह ख़त्म कर देता है, मुंह से बदबू वगैरह भी ख़त्म कर देता है। तो दोस्तों ये बांग का दातुन आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं भी ये बांग का दातुन कई बार करता हूँ, मैं दातुन बदल बदल के करता रहता हूँ, क्योंकि हमारे तो जहाँ पर काफ़ी पेड़ पौधे हैं। तो दोस्तों ये बांग का दातन आपको आसानी से हर जगह मिल जाएगा। तो दोस्तों कुछ लोग कहते हैं कि तो हमने सुबह ऑफिस जाना होता है तो हमें जल्दी होती है, इस वजह से हम दातुन नहीं कर पाते, हम ब्रश ही कर लेते हैं। तो तो दोस्तों इसके लिए आप ये कर सकते हो कि आप दोस्तों ब्रश करने के बाद ये दातुन का किसी भी प्रकार की दातुन हो उसका थोड़ा सा छोटा सा टुकड़ा ले लीजिएगा और उसको मुंह में डाल के चबाते रहिए और साथ में नहाते रहिए। तो दोस्तों ये भी एक प्रकार का आपका दांतों के लिए अच्छा रहेगा। तो दोस्तों मैंने घर में ही मंजन बनाने का वीडियो भी अपलोड किया था, तो दोस्तों आप वो मंजन भी बना सकते हो। वो दोस्तों मंजन बहुत ही बढ़िया है, उससे आपके दांतों की सभी समस्याएं दूर हो जाएगी। आप चाहो तो ये दातुन भी कर लीजिए, चाहे आप चाहो तो मंजन का उपयोग भी कर सकते हो, ये आपका मर्जी है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you दोस्तों।